अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज हमने हे की दोहराई करनी है। कल हमने क्या पढ़ा था? हे। चलें अब हम इसकी दोहराई कर लेते हैं, फिर इसकी प्रैक्टिस करेंगे। स्टूडेंट्स, कल हमने ये हे की कहानी पढ़ी थी। इसमें हाजरा के अम्मी अब्बू हज करने अल्लाह ताला के घर जा, घर जाते हैं। अल्लाह ताला के घर को क्या कहते हैं? खाना काबा। और हज करने वाले को क्या कहते हैं? हाजी। हाजरा के अम्मी अब्बू जब हज से वापस आते हैं तो उन्हें क्या खिलाया जाता है? हलवा। सही। प्यारे बच्चों, आप सब दुआ करें कि अल्लाह ताला हम सबको भी हज के लिए अपने घर बुलाए, आमीन। चलें, ये क्या है? हे। हे की आवाज़ क्या होती है? हे हा। हे की आवाज़ क्या होती है? हे हा। हे कैसे लिखते हैं? गोल किया। हे कैसे लिखते हैं? इसको गोल किया, एक लाइन, सेवन बनाना है इसको, छोटा सेवन, फिर नीचे से इसको गोल कर देना है। कैसे लिखना है? गोल किया, छोटा सेवन और नीचे से फिर गोल कर देना है। गोल, छोटा सेवन, फिर से गोल। इसी तरह ये वाला भी लिखना है। चले अब हम इसका मश्क करते हैं। हर्फ की पहचान करें और लिखें। ये क्या है? हे हा हलवा, हे हा हजाम, हे हा हलवा, हे हा हजाम, हे हा हलवा, हे हा हजाम। हलवा खाते हैं ना हम प्यारे बच्चों, ये वो हलवा है। और हजाम से हम बाल बनवाते हैं, ये वो वाला हजाम है। चलें अब हम हे लिखते हैं। गोल किया, छोटा सेवन, नीचे से फिर से इसको गोल कर देना है। गो, गोल किया, छोटा सेवन, गोल कर दिया। गोल किया, छोटा सेवन, फिर से गोल। गोल किया, छोटा सेवन, फिर से गोल। गोल किया, छोटा सेवन, फिर से इसको गोल कर देना है। गोल किया, छोटा सेवन, फिर से गोल कर देना है। गोल किया, छोटा सेवन, गोल कर देना है। इसी तरह हमने बाकी भी लिखने हैं और अच्छा अच्छा लिखना है, रोड से नीचे नीचे ना जाए और प्यारा प्यारा काम करना है।
ओके स्टूडेंट, इसे आपने वर्कबुक पे अच्छे से लिखना है और इसकी प्रैक्टिस करनी है। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हमने हे के बारे में वर्कबुक पे लिखा है और रीडिंग बुक पे ये पढ़ेंगे। हे हा हाजी, हे हा हाजी। हे की आवाज़ क्या होती है? हे की आवाज़ क्या होती है? हे हा। हे की आवाज़ क्या होती है? हे हा। हे की आवाज़ क्या होती है? हे हा। हे हा हाजी, हे हा होस, हे हा हलवा। हे हा हाजी, हे हा होस, हे हा हलवा। हे हा हाजी, हे हा होस, हे हा हलवा। हे हा हाजी, हे हा होस, हे हा हलवा। हे हा हाजी, हे हा होस, हे हा हलवा। हे हा हाजी, हे हा होस, हे हा हलवा। नुक्ते मिलाकर तस्वीर मुकम्मल करें और रंग भरें। पहले हमने इसकी आउटलाइन करनी है। पहले हमने इसकी पेंसिल के साथ ट्रेसिंग करनी है। पेंसिल के साथ इसको ट्रेस करके फिर इसकी हमने आउटलाइन करनी है। आउटलाइन कैसे करनी है? आउटलाइन ऐसे करनी है। आउटलाइन करके फिर हमने इसमें रंग भरना है ऐसे। इसी तरह बाकी कैट में भी, बाकी बिल्ली में भी हमने आउटलाइन बना लेनी है ऐसे। फिर हमने इसमें ऐसे रंग भरना है, प्यारा प्यारा रंग करना है। इस तरह हमने इसमें रंग भर देना है। ओके स्टूडेंट, आपने इसे अच्छे से पढ़ना है और याद करना है। अल्लाह हाफिज़।